Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 31 October तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके परचेज़ कर सकते हैं। इसमें आपको हर मंथ के Banking Current Affairs PDFs भी प्रोवाइड कराई जाती है और ये जो प्लान है ये एक साल के लिए वैलिड होता है। इसमें आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे जितने भी PDF हैं सबको, और उनका प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। ऐप से भी यूज़ कर सकते हैं, Current Affairs funda ऐप से, या फिर अगर आपके पास लैपटॉप वगैरह है तो उससे भी आप वेब लॉगिन करके हमारा complete current affairs material access कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी डाउट है हमारी इस Current Affairs कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। National Institute of Rural Development is located at, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? ये वाला क्वेश्चन कई एग्जाम से पूछा जा चुका है, काफ़ी महत्वपूर्ण है और अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है इसको लेकर, तो याद रखिएगा। इसके ऑप्शन हैं जयपुर राजस्थान, फरीदाबाद हरियाणा, नोएडा उत्तर प्रदेश या फिर हैदराबाद तेलंगाना। तो ये चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Which is the host city this year for the celebration of World Cities Day on 31st October? 31 October को विश्व शहर दिवस मनाने के लिए इस वर्ष मेजबान शहर कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है शंघाई, चाइना। आपको जानना चाहिए हर साल 31 October को वर्ल्ड सिटीज़ डे सेलिब्रेट किया जाता है। ये एक यूनाइटेड नेशंस ऑब्जर्वेंस है और सबसे पहले साल 2014 में इसको मनाया गया। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है? United Nations Human Settlement Programme यानी कि यूएन हैबिटेट के द्वारा। और हर साल एक होस्ट सिटी भी सिलेक्ट की जाती है, तो इस बार है शंघाई, चाइना। और थीम क्या है वर्ल्ड सिटीज डे का इस साल? Act local to go global. महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। Who has been elected the chairperson of the Air Transport Committee of the International Civil Aviation Organization ICAO? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन ICAO की वायु परिवहन समिति ATC का अध्यक्ष किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा शेफाली जुनेजा। तो आपको जाना चाहिए डॉक्टर शेफाली जुनेजा, इन्हें International Civil Aviation Organisation ICAO की जो एयर ट्रांसपोर्ट कमेटी होती है ATC, इसका चेयरपर्सन नामित किया गया है। आपको जाना चाहिए जो ये ICAO है ये यूनाइटेड नेशंस की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और लगभग 28 साल में पहली बार कोई इंडियन इस तरह की कमेटी में जो है शामिल हुआ है या फिर इसका चेयरपर्सन बना है। इससे पहले केवल भारत के पास इस तरह के दो ही अवसर आए हैं, उन्हें देखेंगे कब कब हुआ ऐसा। साथ साथ ही जो डॉक्टर शेफाली जुनेजा हैं ये फर्स्ट वुमन बन गई हैं जो ICAO में भारत को रिप्रेजेंट कर रही हैं। आपको जानना चाहिए जो ये ATC है, एयर ट्रांसपोर्ट कमेटी, ये ICAO की एक स्टैंडिंग कमेटी है। इसकी स्थापना शिकागो कन्वेंशन 1944 में हुई थी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए 2025 तक भारत वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट एविएशन मार्केट बनने वाला है। और इससे पहले जब भारत ने ICAO में इस तरह की किसी कमेटी को हेड किया था तो ये थे 1987 और 1994। तो दो बार इससे पहले भारत इसमें शामिल हो चुका है। ICAO के बारे में आपको जानना चाहिए, हेडक्वार्टर्स मॉन्ट्रियल कनाडा में है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं, इस काउंसिल के प्रेसिडेंट, ये सल्वाटोर शियासितेनो हैं। स्थापना 7 दिसंबर 1944 को हुई थी। Which Indian government mint launched silver souvenir on the theme of T20 World Cup? T20 विश्व कप की थीम पर भारत सरकार के किस टकसाल ने T20 विश्व कप रजत स्मृति चिन्ह जारी किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है कोलकाता। तो देखिए इंडियन गवर्नमेंट मिंट कोलकाता जो कि SPMCIL की एक यूनिट है, इसने एक in house designed souvenir coin, एक कॉइन, स्मृति कॉइन इन्होंने जारी किया है। 40 grams 44 mm diameter with 999 silver purity coloured silver, जिसका थीम T20 world cup है। आपको जानना चाहिए कि इंडियन गवर्नमेंट की जो मिंट है जहाँ पर कॉइन बनाए जाते हैं, ये चार लोकेशन पर है। एक तो है मुंबई, दूसरा है अलीपुर कोलकाता, तीसरा है सैफाबाद चेरलापल्ली हैदराबाद और चौथा है नोएडा उत्तर प्रदेश। अच्छा, जो आप ये यहाँ पर शब्द देख रहे हैं ना, सुवेनियर, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में। तो जब आप किसी स्मृति चिन्ह आपको कोई देता है या फिर आप किसी, मान लीजिए आप किसी जगह घूमने गए और वहाँ से आपको यादगार पल लिया है अपने लिए, या फिर ये कोई यादगार आइटम वहाँ से लिया है, तो उसको बोलते हैं सोवेनियर, स्मृति चिन्ह। या फिर आपको, आप किसी फंक्शन में गए, आपको किसी अवार्ड से सम्मानित किया गया कि, या फिर आपको कोई सर्टिफिकेट दिया गया कि ये आपका एक स्मृति चिन्ह है कि आपका यादगार रहेगा कि हमने इस चीज़ को अटेंड किया था, उसको बोलते हैं सोवेनियर। तो इस तरह से क्वेश्चन बन जाता है ये इंग्लिश में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में, something kept as a reminder of an event, किसी इवेंट को याद रखने के लिए कोई आइटम आपके पास है, कोई थिंग आपके पास है, उसको बोलते हैं सोवेनियर। तो याद रखिएगा, पूछा जाता है ये।
Twenty ninth edition of the Singapore India maritime bilateral exercise SIMBEX held at which place? Singapore Bharat समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बेक्स का उनतीसवां संस्करण किस स्थान पर आयोजित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, विशाखापट्टनम। तो देखिए इंडियन नेवी ने Singapore India maritime bilateral exercise यानी कि सिम्बेक्स इसका ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन 26 से 30 अक्टूबर 2022 तक विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में आयोजित किया है। आपको जानना चाहिए जो सिम्बेक्स 2022 है ये दो फेसेस में कंडक्ट किया गया। हार्बर फेस तो विशाखापट्टनम में हुआ 26 से 27 अक्टूबर 2022 के बीच, और जो सी फेस है ये बे ऑफ बंगाल में हुआ 28 से 30 अक्टूबर 2022 के बीच में। आपको जानना चाहिए जो ये सिम्बेक्स सीरीज ऑफ एक्सरसाइज है ये 1994 में इसकी शुरुआत हुई थी, तब इसको एक्सरसाइज लायन किंग के नाम से जाना जाता था। India and which country are participating in a bilateral air force exercise named Garud 7 from 26 October to 12 November 2022 at Air Force Station Jodhpur? Bharat और कौन सा देश वायुसेना स्टेशन जोधपुर में 26 अक्टूबर से 12 नवंबर 2022 तक गरुड़ 7 नामक द्विपक्षीय वायुसेना अभ्यास में भाग ले रहे हैं? ऑप्शन आपके सामने हैं। सही आंसर यहाँ ऑप्शन सी है, जोधपुर। तो देखिए इंडियन एयरफोर्स और French air and space force FASF ये 26 अक्टूबर से 12 नवंबर 2022 तक एक बायलैटरल एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं जिसका नाम है गरुड़ 7। कहाँ पर? एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर राजस्थान में। तो जो FASF है यानी कि French air and space force है, ये तो अपने राफेल जो फाइटर एयरक्राफ्ट है इनके साथ आया है, और भारत भी यहाँ पर Su thirty mark one, Rafale, LCA Tejas, Jaguar fighter aircraft, light combat helicopter, MI seventeen helicopters इनके साथ पार्टिसिपेट कर, कर रहा है। ये सेवन्थ एडिशन है इस एक्सरसाइज का, गरुड़ एक्सरसाइज का। फर्स्ट एडिशन 2003 में हुआ था ग्वालियर में। How many infrastructure projects built by Border Roads Organisation were dedicated to the nation रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इन लद्दाख? सीमा सड़क संगठन द्वारा निर्मित कितनी बुनियादी ढांचा परियोजनाएं लद्दाख में राष्ट्र रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को समर्पित की गई? तो राष्ट्र को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा समर्पित की गई। ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 75। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 75 इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो है जो जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है BRO, इसके द्वारा जो बनाए गए हैं 75 इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स, ये राष्ट्र को समर्पित किए। कहाँ पर? ये DSDBO road Ladakh में एक फंक्शन हुआ वहाँ पर। तो इसमें 75 प्रोजेक्ट्स में 45 ब्रिजेस हैं, 27 रोड्स हैं, 2 हेलीपैड्स हैं और 1 कार्बन न्यूट्रल हैबिटेट है। तो ये लगभग 6 स्टेट्स एंड 2 यूनियन टेरिटरीज में सभी जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं बनाए गए हैं। तो लद्दाख में एक फंक्शन हुआ, वहाँ पर डेडिकेट किए हैं नेशन को।
तो इसमें एक 120 मीटर लॉन्ग क्लास 7T Shyok सेतु भी है, ये आपका लद्दाख में है। और बीआरओ का फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल हैबिटेट जो कि 19,000 फीट की हाइट पर है, ये हानले लद्दाख में इसको इनॉग्रेट किया गया है। महत्वपूर्ण रहेगा ये वाला आपके लिए। साथ ही आपको जानना चाहिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह एक और कारण से चर्चा में रहे। इन्होंने हाल ही में श्रीनगर जम्मू कश्मीर में शौर्य दिवस इसको, इसको सेलिब्रेट किया गया, तो इस फंक्शन में भी मौजूद रहे। शौर्य दिवस किस लिए मनाया गया? जो इंडियन आर्मी है इनका 1947 में गुड़गांव एयरपोर्ट में जो इनका लैंडेड ऑपरेशन था, एयर लैंडेड ऑपरेशन था, उसके 75 ईयर्स पूरे हो गए हैं। Which INS represented India at the first edition of the India Mozambique Tanzania trilateral exercise at Dar es Salaam, Tanzania? Dar es Salaam Tanzania में भारत मोजाम्बिक तंजानिया त्रिपक्षीय अभ्यास के पहले संस्करण में किस आईएनएस ने भारत का प्रतिनिधित्व किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है आईएनएस तरकश। तो आपको जाना चाहिए India Mozambique Tanzania trilateral exercise IMT trilat, इसका फर्स्ट एडिशन हुआ है। तो पहली बार ये एक्सरसाइज हो रही है, महत्वपूर्ण है जो पहली बार होता है कोई भी काम। तो इंडियन, मोजाम्बिक और तंजानिया नेवीज के बीच में ये हुआ है। कहाँ पर? दर इस्लाम तंजानिया में। अच्छा, ये भी आपको जानना चाहिए कि किन के बीच में हुआ है। कभी-कभी ऐसा भी पूछ लेते हैं कि एयरफोर्स के बीच में हुआ है, इंडियन नेवीज़ के बीच में हुआ है या फिर आर्मीज़ के बीच में हुआ है। तो ये हुआ है नेवीज़ के बीच में। तो भारत की जो नेवी है इसको guided missile frigate INS Tarkash द्वारा जो है भारत को रिप्रेजेंट किया गया है। साथ ही चेतक हेलीकॉप्टर भी गया, मार्कोस भी गया, special forces. Which edition of Naval Commanders Conference of 2022 is scheduled from 31st October to 3rd November 2022 at New Delhi? 2022 के नौसेना कमांडरों के सम्मेलन का कौन सा संस्करण 31 अक्टूबर से 3 नवंबर दो, 3 नवंबर 2022 तक नई दिल्ली में निर्धारित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, सेकंड। तो आपको जानना चाहिए नवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ऑफ 2022 इसका सेकंड एडिशन 31 अक्टूबर से 3 नवंबर तक न्यू दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। ये जो कॉन्फ्रेंस है ये नवल कमांडर्स के लिए एक प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पर वो इम्पोर्टेंट मैरीटाइम मैटर्स के बारे में डिस्कशन करते हैं। North East Geology and Mining Ministers Conclave held in which state? North East Geology and Mining Ministers Conclave किस राज्य में आयोजित हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी नागालैंड है। आपको जानना चाहिए Union Minister of Mines, Coal and Parliamentary Affairs Pralhad Joshi, इन्होंने first North East Geology and Mining Ministers Conclave जो कि नागालैंड में हुई, तो इसके चीफ गेस्ट के तौर पर इस इवेंट को ग्रेस किया है। तो यह याद रखेंगे आप, North East Geology and Mining Ministers Conclave ये नागालैंड में हुई है।
Union Minister of State for Rural Development Faggan Singh Kulaste inaugurated the Saras Food Festival 2022 in. केंद्रीय ग्रामीण विकास राज्य मंत्री फगन सिंह कुलस्ते ने न्यू दिल्ली में सारस फूड फेस्टिवल 2022 का उद्घाटन किया है। आपको जानना चाहिए Union Minister of State for Rural Development and Steel Faggan Singh Kulaste, इन्होंने सारस फूड फेस्टिवल 2022 को इनॉग्रेट किया है। ये Union Ministry of Rural Development द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है 28 October 2022 से 10 नवंबर 2022 तक। कहाँ पर? कनॉट प्लेस न्यू दिल्ली में, बाबा खड़क सिंह मार्ग, कनॉट प्लेस न्यू दिल्ली में। Doctor Srivari Chandrasekhar, Secretary Department of Science and Technology, inaugurated the first ASEAN India Startup Festival in which country? विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव डॉक्टर श्रीवरी चंद्रशेखर ने किस देश में पहले आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, इंडोनेशिया। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो देखिए बगोर इंडोनेशिया में first ASEAN India startup festival इसको इनॉग्रेट किया गया है, जो Department of Science and Technology के सेक्रेटरी हैं हमारे डॉक्टर श्रीवरी चंद्रशेखर, इनके द्वारा। इंडोनेशिया से संबंधित एक और न्यूज़ है, आपको जानना चाहिए डॉक्टर मानसुख मांडविया जो कि Union Minister for Health and Family Welfare हैं, इन्होंने G twenty health ministerial meeting का सेकेंड एडिशन बाली इंडोनेशिया में संबोधित किया है। Ministry of Culture has collaborated with which foundation to empower youth towards better health and future? युवाओं को बेहतर स्वास्थ्य और भविष्य के लिए सशक्त बनाने के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस फाउंडेशन के साथ सहयोग किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, आर्ट ऑफ लिविंग। तो देखिए आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने आर्ट ऑफ लिविंग के साथ कोलेबोरेट किया है ताकि जो यूथ है उनको मेंटल हेल्थ, मेंटल पीस के बारे में एजुकेट किया जा सके और मेडिटेशन के बारे में भी उनको बताया जा सके। बाकी आप जानते हैं कि इस दौरान जो ये आर्ट ऑफ लिविंग का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, तो इस मौके पर गुरुदेव श्री श्री रविशंकर और कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई भी जो है उपस्थित रहे। Which edition of ASEAN India Ministerial Meeting on Agriculture and Forestry was held recently? कृषि और वानिकी पर आसियान आसियान भारत मंत्री स्तरीय बैठक का कौन सा संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, माफ कीजिएगा, ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है, सेवन्थ।
तो देखिए seventh ASEAN India ministerial meeting on agriculture and forestry ये वर्चुअली संपन्न हुआ है। इस मीटिंग को को चेयर किया गया एक तो लाओस के जो minister of agriculture and forestry हैं इनके द्वारा, और भारत के जो minister for agriculture and farmers welfare of India हैं नरेंद्र सिंह तोमर, इनके द्वारा। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। और बाकी इसमें जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं ब्रुनई दारुसलम और Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है। तो ये आप याद रखेंगे किसके द्वारा अध्यक्षता की गई, एक तो लाओस के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है और भारत के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है इनके द्वारा। He is known for his definitive records such as Great Balls of Fire and Whole Lotta Shaking uh, Going On. He passed away on October 28. Name the person. वह अपने गीत जैसे ग्रेट बॉल्स ऑफ फायर और Whole Lotta Shakin' Going On Going On Shakin' Going On के लिए जाने जाते हैं। 28 अक्टूबर को उनका निधन हो गया। उनका नाम बताइए, ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा जेरी ली लुइस। तो देखिए ये भी ओबिचुरी में महत्वपूर्ण है, सभी लगभग न्यूज़पेपर ने ये ओबिचुरी कवर की है। तो अमेरिकन सिंगर रहे, सॉन्ग राइटर रहे, पायनिस्ट रहे, इनको द किलर निकनेम दिया गया था जेरी ली लुइस। इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये अपने सॉन्ग्स के लिए जाने जाते थे ग्रेट बॉल्स ऑफ फायर और हॉल लोटा शेकिंग गोइंग ऑन, इस तरह के songs. The Union Minister of Ports, Shipping and Waterways and Ayush Sarbananda Sonowal inaugurated the Ayush Utsav in which state? केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग और आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस राज्य में आयुष उत्सव का उद्घाटन किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा जम्मू एंड कश्मीर। तो आपको जानना चाहिए जो हमारे आयुष मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल, इन्हीं के पास ports and shipping and waterways ministry भी है। तो इन्होंने government Unani medical college and hospital Kashmir, यहाँ पर आयुष उत्सव को इनोग्रेट किया है। क्या थीम रहा इस आयुष उत्सव का? Bridging the gaps in health care, AYUSH a promising recourse. As per the WHO's global TB report, what is India's TB incidence for the year 2021? WHO की ग्लोबल टीबी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 के लिए भारत में टीबी के मामले 210 पर लाख पॉपुलेशन है। ये रिपोर्ट भी महत्वपूर्ण रहेगी। देखिए ग्लोबल टीबी रिपोर्ट 2022 जारी कर दी गई है WHO के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसमें बताया गया है कि जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का इम्पैक्ट किस तरह से पड़ा है, जो टीबी के डायग्नोस है, ट्रीटमेंट है और टोटल जो बर्डन है टीबी का, इस पर किस तरह से कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट हुआ है वो बताया गया है। तो इसमें बताया गया है कि भारत में अगर हम बात करें 2021 में तो जो टीबी के मामले हैं वो दो सौ दस पर वन लाख पॉपुलेशन जो है रहे हैं। अगर हम 2015 की बेसलाइन से इसको कंपेयर करें, वहाँ पर दो सौ छप्पन पर लाख ऑफ पॉपुलेशन मामले रहते थे। इसका मतलब 18% डिक्लाइन देखने के लिए मिला है यदि हम 2015 की बेसलाइन से कंपेयर करें, जो कि 7% पॉइंट्स बेटर है ग्लोबल एवरेज ऑफ 11%। यानी कि अगर हम ग्लोबली देखें तब तो 11% का ड्रॉप हुआ है और भारत में 18% का डिक्लाइन देखने के लिए मिला है। साथ ही भारत यहाँ पर थर्टी सिक्स पोजीशन पर है in terms of incident rates. आपको जानना चाहिए कि 21.4 लाख टीबी केसेस भारत में नोटिफाई किए गए 2021 में, जो कि 2020 के टोटल केसेस से 18% ज़्यादा रहे। अच्छा, टीबी प्रोग्राम है भारत का, ये निक्षय पोषण योजना, ये याद रखिए टीबी से संबंधित है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रोग्राम है निक्षय। कई बार नाम से ही पूछ लिया जाता है निक्षय किस डिजीज़ से संबंधित है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो टॉप एट कंट्रीज़ हैं, टू थर्ड कंट्रीज़ हैं जहाँ पर टीबी के पेशेंट सबसे ज़्यादा हैं, तो वहाँ पर भारत में जो है 28% केसेस हैं ग्लोबली अगर हम बात करें तो टॉप एट कंट्रीज़ में आता है Bharat. NSDC International and which countries Perdaman partner to enhance trade in innovation, skills and education. NSDC International और किस देश के परदमन ने नवाचार, कौशल और शिक्षा में व्यापार बढ़ाने के लिए भागीदारी की है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया। तो एनएसडीसी इंटरनेशनल, एनएसडीसीआई और परदमन, इन दोनों ने ही एक पार्टनरशिप की है ताकि जो इंडियन स्किल्ड यूथ हैं उनको ऑस्ट्रेलिया में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, एक अच्छा मार्केट प्रोवाइड कराया जा सके। तो जो इंडियन स्किल्ड यूथ है उनके लिए एक तरह के दरवाजे ओपन करता है ऑस्ट्रेलिया में जाने के लिए। तो परदमन क्या है, एक मल्टीनेशनल ग्रुप है जो कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में लोकेटेड है। तो इसके साथ एमओयू साइन किया गया है। आपको जानना चाहिए एनएसडीसी के जो सीईओ हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर जो है एनएसडीसी इंटरनेशनल के, इनका नाम वेदमणि तिवारी है। Chintan Shivir of home ministers of states held in which state? राज्यों के गृह मंत्रियों का चिंतन शिविर किस राज्य में आयोजित हुआ? सही आंसर ऑप्शन बी है हरियाणा। तो आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा Chintan Shivir of home ministers of states इसको संबोधित किया गया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। ये चिंतन शिविर सूरजकुंड हरियाणा में 27 और 28 अक्टूबर 2022 को आयोजित किया गया। इसमें home secretaries and director general of police of states, director generals of central armed police forces, central police organisations, इन सभी ने पार्टिसिपेट किया है चिंतन शिविर में।
As per the third advance estimates of the area and production of horticulture crops, the total horticulture crop, the total horticulture production is estimated to be 342.33 million tons in the year 2021-22. बागवानी फसलों के क्षेत्र और उत्पादन के तीसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार वर्ष 2021-22 में कुल बागवानी उत्पादन तीन सौ बयालीस दशमलव तीन तीन मिलियन टन होने का अनुमान है। आपको जानना चाहिए Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Government of India ने third advance estimates of the area and production of various horticulture crops for the year 2021-22 इसको जारी कर दिया गया है। यानी कि एडवांस एस्टिमेट्स बताए गए हैं यहाँ पर जितनी भी हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होती हैं उनके लिए 2021-22 के लिए। तो इसके अनुसार जो टोटल प्रोडक्शन रहने वाला है 28.08 मिलियन हेक्टेयर्स की जो भूमि है हमारे यहाँ, इस पर टोटल हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स का प्रोडक्शन होगा 342.33 मिलियन टन्स। देखिए इस तरह के जो एग्रीकल्चर से संबंधित क्वेश्चन है ना, आंकड़े ये भी पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर पूरी इन्होंने रिपोर्ट बताई है कि टोटल हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन 342.33 मिलियन टन्स रहने वाला है 2021-22, और जो फ्रूट्स का प्रोडक्शन है ये 107.24 मिलियन टन्स, प्रोडक्शन ऑफ वेजिटेबल्स बताया गया है 204.84 मिलियन टन्स, ऐसे ही अनियन का प्रोडक्शन बताया गया है 31.27 मिलियन टन्स, पोटैटोस का भी बताया गया है, इसी तरह से टोमेटो का भी बताया गया है। तो आपको सबका अलग अलग याद करने की जरूरत नहीं है, केवल याद रखिएगा ओवरऑल कितना है 342.33 million tons. Which state launched a common credit portal Safal, यानी कि simplified application for agriculture loans for the welfare of farmers. किस राज्य ने किसानों के कल्याण के लिए एक सामान्य क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है ओडिशा। तो देखिए उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, इन्होंने कॉमन क्रेडिट पोर्टल सफल यानी कि simplified application for agriculture loans इसको जो है लॉन्च किया है फार्मर्स के वेलफेयर के लिए। तो ये जो पोर्टल है इसके थ्रू जो भी फार्मर्स हैं और जो एग्री एंटरप्रेन्योर्स हैं वो लगभग फोर्टी बैंक्स द्वारा जो 300 टर्म लोन प्रोडक्ट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं। Which company signed an operation and management agreement with the AAI to facilitate commercial operations from Rourkela in the state of Odisha? Odisha राज्य में राउरकेला से वाणिज्यिक संचालन की सुविधा के लिए किस कंपनी ने एएआई के साथ एक संचालन और प्रबंधन समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा सेल। तो देखिए Steel Authority of India Limited यानी कि सेल, इसने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ operation and management agreement sign किया है न्यू दिल्ली में, ताकि जो राउरकेला एयरपोर्ट है उड़ीसा में, यहाँ से कमर्शियल ऑपरेशंस आसानी से हो सके। बाकी सेल के बारे में आप जानते हैं, चेयरमैन सोमा मंडल हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। एआई की अगर हम बात करें, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और चेयरमैन है Sanjeev Kumar.
चलिए प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। In which year did Google acquire Android? 2005। Which agency has upgraded Muthoot Fincorp to AI initiative? Answer is CRISIL. Chhattisgarh Chief Minister Bhupesh Baghel inaugurated a millet pro-, uh, processing unit in which district? In which district? Answer is Kanker. Name the environment and public transport expert and founder of Parisar organization who died recently, Sujit Patwardhan. Global leaders committed to donating how much million US dollar for eradicating polio at the World Health Summit in Berlin, Germany? Answer is 2.6 billion US dollar. Global Dignity Day is observed every year on the third Wednesday of October. This year Global Dignity Day is observed on the 19th of October. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए, इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के Assignment Questions देखेंगे। The National Intelligence Grid NATGRID brings together data from how many central agencies? Recently, the central government announced bringing the Hatti community, Hatti community under the scheduled tribes list. In which state the Hattis are pre-, predominantly concentrated? Which genetically modified crop has recently been given environmental clearance by the Genetic Engineering Appraisal Committee in India? BCCI President Roger Binny served as the president of which state's cricket organization until he was elevated to the top job at BCCI earlier this month? In which state is the manufacturing facility for C295 transport aircraft is being set up by the Tata Advanced Systems Limited in partnership with European aviation major Airbus? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करें। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर regular video updates, current pages हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.